आप देख रहे हैं अपना समाचार्ट इस बार में वीडियो भी बनाए मैंने वीडियो भी पोस्ट किया है बहुत गुसा हूँ बहुत गुसा इस बात से हूँ कि आज भी जो मैंने वीडियो में भी बोला है कि 2019 सदी में आज हम लोग जिस युग में, जिस जमाने में, जिस जनरेशन में, जिस टेकनोलोजी दुनिया जितनी तेज भाग रही है, हम इस टेकनोलोजिकल दुनिया में भी होने के बावजूद, अगर हम ऐसी चीजों से अगर हम नहीं निपट पा रहे हैं, हमारा बिहार सरकार नहीं कर सकते हैं यह तो प्रकृति का बहाव है तो यह कोई statement नहीं हुआ यह सोचने वाली बात है कि आप अपके पास ऐसे लोगह नहीं है आपके इसे टेक्नलोचन नहीं है कि अंप that अगले दिन देखिए तो पुरा मुंभई साफ मिलता अपको अगले दिन ने कुछ को पूरी तो ये बिहार सरकार को बहुत ध्यान देना होगा, वो सिर्फ अपनी वावाई या चीजे कराने तक सीमित नहीं रहना चाहिए, और जो बात और में चैनलों के माधियम से, हमारे मीडिया कर्मी भाईयों के माधियम से, आप सब तक ये बात पहुचाना चाहता हूँ, मैंने व मैं वहाँ नहीं जा रहा हूँ, इसलिए नहीं जा रहा हूँ, कि जाने से माहूल खराब हो जाता है, माहूल विगड़ जाता है, अफरा तफरी मज जाती है, तो इससे अच्छा है कि हम यहीं रहकर, हम वहाँ पर मैं अपने लोगों से करवा रहा हूँ, जो भी मुझ से हो यह बिल्कुल ऐसाने ही यह बहुत सीरेस बात है इस वारे में सोचिए समझेये यह सीरेस हमें सोचना पढ़ेगा इस बारे में हमारे सरकार के बारे में उन्हें भी जागृता दिलानी पड़ेगी और जितने भी लोग आप निकलका कर ससमें मदद चाहते हैं वो निकल लिए और मदद करने से पहले क्रिप्या कम से कम इस बात में तो जाती और धर्म को मत लाइएगा क्योंकि हमारा भोजपूरी आज यह ऐसा पहले नहीं था लेकिन आज लोग जाती बात जो लोग जो कुछ लोग शुरू कर दी है मैं आप सबसे गवार करता हूं कि कम से कम इनसानियत का राचुनिये इनसानियत को मद्दे नज़र रखते हुए आप आगे बढ़िए मदद कर लोगों का मेरे परिवार का है वह तो वह हमारे लिए हमारे परिवार के लिए यूसफुल होना चाहिए हमारे परिवार के काम आना चाहिए यह उन सबसे मेरा निवेदन है मेरी गवार है और जितने भी लोग मेरी आवाज सुन रहे हैं मेरी बाते सुन रहे हैं सभी से एपिएस वहीं से निकलते हैं लेकिन आज भी सबस्यादा पिशड़ा वहीं है हर आला अधिकारी हमारे बिहार से निकला हुआ है बड़े-बड़े साइंटिस्ट हैं बड़े-बड़े-बड़े-ईटीज हैं इंजियनियर्स हैं लेकिन जब ऐसी बाते आती है तो कोई काम मे नहीं आता है क्रिपया करके आप सभी लोग आगे बढ़े और मेरे पटना और उसके साथ साथ यार के पंदरा से अधिक जीले इस इस प्राकृतिक पीड़ा से ग्रसी थे तो सभी लोग जाकर क्रिपया आगे बढ़कर मदद करें और जाते धन्यवाद बोलना चाहूंगा दिल से आप सबको प्यार करता हूं दिल से आप सबको चाहता हूं बच्पन से आप सबको आप सबके घर परिवार में रहा हूं अपना प्यार या अशिरवात बनाये रखे और अपने चिंटु को यह प्यार देते रहे जो भी फिल्में देखते रहें अपना प्यार देते लोग काफी बजा रहे हैं मैंने उसे अपनी ही चैनल देशी धुन से लांच किया है पहला वाला था गोड़ लागा तानी मयूद ौछछ वारा है उसपर टिकटॉक बना जा रहे बहुत सारे बहुत अच्छा लगता है जब आपको टिक्टॉक पे जब आप देखते हैं कि अपने गाने पर लोग टिक्टॉक बना रहे हैं वीडियोज बना रहे हैं तो आप सब भी ज़रूर जितने भी आपको अच्छा लागी गाना सुनिये बजाईए माता का तेवार है आप सब को फिर से सभी मेरे लोगों को नवरात्री की बहुत सारी शुक्कामना है और इस नवरात्री अपने पास के पंडाल में अपने घर में आपके भाई का चिंटू का देवी की जरूर सुनें गोड़ चुके गोड़ लागता नहीं मैया और साथ-साथ आज कल जो हाला की अभी जो जल्दी का जो मैटर है चलान जो कट रहे हैं बहुत जादा सब पर चलान जो कट रहे है और जिसे बहुत हमारी आम जंता ग्रसित भी है उस मुद्दे पर भी गाना गाओ कि जीजा जी का चलान काड़ दिया है तो जाकर उस गाने को भी जरूर सुनिया आप सबको बहुत पसंद आएगा वो गाना है कि साली बोलती है आई थी दसाहरा मेला बीच में हुआ जमेला हेलमेट नहीं लगाए थे धोके साट दिया है अजी जाजी का चलान पुलिस ने काट दिया है तो यह आप लोग जरूर सुने और वीडियो द हमारी भोच्पूरी की क्वीन रानी चडर जी जी उस देवी गीत में मेरे साथ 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 नई सेंसेशन हमारी सोने लिका प्रसाद भी है उस गाने में तो आप सब लोग जरूर देखिए अपना प्यार और आश्यरवाद देते रहें थैंक्यू सब्च